Hello friend, this is Suraj Advik. स्वागत करता हूं अपने चैनल फेस जॉब में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं भारतीय नौसेना के SSR and double A में कौन-कौन से ब्रांचेज होते हैं, कौन सी trades होती है, क्या आपको जॉब करनी पड़ती है, कौन-कौन सी ट्रेनिंग स्किल्स होती हैं, क्या-क्या आपको ज्वाइनिंग के बाद जो है क्या-क्या ट्रेनिंग करनी पड़ती है, इन सब के बारे में आज हम बात करेंगे फ्रेंड्स। ये ब्रांड न्यू वीडियोस है और फ्रेंड मैं आपको बता दूं कि अगर आप इस टॉपिक पर वीडियो अगर आप ढूंढेंगे तो भी आपको ये वीडियो यूट्यूब पे मेरे ख्याल से ना के बराबर मिलेगा और कोई भी इसके बारे में सही तरीके से वीडियो का जो एनालिसिस है नहीं कर पाया है। सो मैं ये ब्रांड न्यू वीडियो आपके सामने मैं लेके आया हूँ ताकि आप इसके बारे में जान सके, क्योंकि लिए मुझे कई लोगों ने मुझसे क्वेश्चंस पूछा, कई लोगों ने मुझसे इसके बारे में पूछा सर कि ज्वाइनिंग हो जाने के बाद सर मुझे कौन सा ट्रेड लेना चाहिए, यानी किस जगह पर मुझे नौकरी करने को मिलेगा, क्या काम रहेंगे करने को, ये सारी चीज़ के बारे में उन्होंने मुझसे जानकारी मांगी। ठीक है सर, तो मैं आप सभी को इसके बारे में मैं बताता हूँ और मैं बताऊँगा कि ट्रेड कौन-कौन से होते हैं और कौन-कौन से ब्रांचेज होती हैं, इसके बारे में मैं आज आपसे बात करूँगा फ्रेंड्स। चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर मैं ये बता देना चाहता हूं कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को। सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल होता है बेल को ज़रूर दबा दें। दोस्तों बेल दबाने से क्या होगा कि इससे मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको तुरंत और जल्दी मिलेंगे और ताकि आप मेरे वीडियोस जो है सबसे पहले देख सकेंगे। फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। फ्रेंड्स जो ये पहला मेरे पास स्क्रीनशॉट्स है, देखिए मैंने यहाँ लिखा रखा है डिटेल ऑफ सेलर कोर्सेज। ठीक है, सेलर यानी double A and S S R की बात यहाँ पर कर रहा है कि इसमें कौन-कौन सी कोर्सेस होती हैं, इसी के बारे में आज हम लोग जो है डिस्कस करेंगे फ्रेंड्स। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए अगर आप एज ए सेलर अगर इनरोल होते हैं इंडियन नेवी में तो आपको जो सबसे पहला जो ट्रेनिंग होता है वो होता है ट्रेनिंग टेक्नोलॉजी सेलर। ठीक है, सेलर कोर्सेस होता है ट्रेन सॉरी ट्रेनिंग टेक्नोलॉजी। ठीक है, अब ये कौन सी कोर्सेस होती है, ये सभी सेलर यानी ऑल ब्रांचेस, किसी भी ब्रांच के सेलर हैं उनको ये मतलब जो ट्रेनिंग है वो करनी ही करनी रहती है। ठीक है, ये जो है at the end of training the training will be able to, यानी ट्रेनिंग कंप्लीट करने के बाद ट्रेनिंग जो ट्रेनिंग होते हैं, जो ट्रेनर जो ट्रेनिंग लेते हैं वो आखिर क्या क्या कर सकते हैं ट्रेनिंग लेने के बाद। देखिए यहाँ पर जो लिखा हुआ है, to impart instructions using appropriate methods keeping in mind the psychological principles of learning. देखिए इसमें जो ट्रेनिंग जो ये है, जो ट्रेनिंग टेक्नोलॉजी है, इससे क्या है कि मतलब जब आप इस ट्रेनिंग को कंप्लीट कर लेंगे तो आपको एक सही मतलब दिमागी तौर की बात की जाए जो है आप साइकोलॉजिकल मतलब जो है तौर पर आप किसी चीज़ को समझने में सक्षम रहेंगे। ठीक है, इसमें जो आपको क्या बताया जाता है, कितनी तेज़ी से आप इसको कैच करते हैं, आपके जो माइंड है कितना साफ है, ये सारी चीज़ें के बारे में इसमें मतलब जो है बताया जाता है। देखिए to identify appropriate training aids and use them effectively, यानी आप ट्रेनिंग के दौरान आप कौन-कौन से जो मशीन्स वगैरह हैं क्या यूज़ करते हैं, जो भी इक्विपमेंट यूज़ कर रहे हैं उसको कितनी अच्छी के तरीके से यूज़ कर रहे हैं, उसका सही तरीके से यूज करना, इस्तेमाल करना, ये सारी चीज़ें आपको ये जो है ट्रेनिंग टेक्नोलॉजी के बारे में इसमें कोर्स जो है इसमें बताया जाता है। ठीक है, और भी इसमें कई सारी चीज़ें हैं। Question paper using T O S, carry out evaluation of trainees. ठीक है, बाकी कुल मिलाकर जो है सारी चीज़ें जो है ट्रेनिंग टेक्नोलॉजी मतलब आपको आ, आपके जॉब से रिलेटेड जितनी भी सारी चीज़ें, ये सारी चीज़ें हैं जो आपको नीड होंगी, मतलब ज़रूरत होंगी जॉब के थ्रू, तो आपको इसमें जो है इसके बारे में जानकारी मिलती है फ्रेंड्स, ठीक है। और इस कोर्स का जो है ड्यूरेशन होता है चार हफ्ते का जो कोर्स होता है, ठीक है। इसमें आपको स्टार्टिंग से सारी चीज़ें बताई जाती है इक्विपमेंट वगैरह के बारे में, ठीक है। चलिए अब स्टार्ट करते हैं दूसरा। यह है सीपीओ मैनेजमेंट कोर्स होता है, सेलर और ब्रांचेस के लिए होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, no project and material management, equipment and form of correspondence. देखिए जैसे जब आप कभी किसी टेक्निकल मतलब जो कोर्सेज करते हैं, जैसे बीटेक मान लेते हैं या फिर पॉलिटेक्निक वगैरह करते हैं, तो आपको शुरुआत में सारी चीज़ों के बारे में बताया जाता है कि आप कौन कौन से इक्विपमेंट यूज़ करते हैं। वर्नर स्केल हो गया, और आप जो कई तरह के स्केल यूज़ करते हैं, मशीन्स यूज़ करते हैं, उन सब के बारे में पहले बताया जाता है, तब आप उसको यूज़ करते हैं। वही ये कोर्सेज जो है वही सारी चीज़ें कोर्स हैं सर, ठीक है। इक्विपमेंट वगैरह जो है उसके बारे में आपको जानकारी इसमें देता है, ठीक है। तीन साढ़े तीन सप्ताह का ये भी कोर्स होता है, ठीक है। और इसके बाद आप बात करते हैं पेटी ऑफिसर लीडरशिप कोर्स, ठीक है। इसमें एक कोर्सेस और कराया जाता है पेटी ऑफिसर लीडरशिप कोर्सेज, ठीक है। ये कोर्सेज क्या होता है, जैसे कि आपको एक लाइफ स्टाइल बताता है, जैसे आप साहब जो, जो प्रमोशंस ऑफिसर्स बनने के लिए आप लायक हो, ठीक है फ्रेंड्स, उसके बारे में बताता है ना एक पर्सनालिटी डेवलपमेंट कि हाँ आप उस लायक हों। वरना एक छोटा जो छोटे पोस्ट पे जो रहते हैं उनको अगर ये तौर तरीके नहीं बताए जाए तो ऑफिसर्स बनने में उनको प्रॉब्लम हो जाती है आगे चलकर। तो इसलिए पहले से ही इस कोर्स करवाया जाता है ताकि आप एक लीडरशिप के तौर पर मतलब उभर सके, ठीक है। इसमें सारी चीज़ें दे रखी हुई है, लिखा है सी स्टैंडर्ड लेवल ऑफ कैपेबिलिटी, वही मैंने बता दिया आपसे। स्टैंडर्ड लेवल यानी हाई लेवल जो होता है उसको आप अचीव करना, किस तरह से रहना, बाकी सब मिलाकर यही है जो मैंने आपको बता दिया है। ये जो साढ़े तीन हफ्ते का जो है कोर्स होता है, ठीक है। अब आगे बात कर लेते हैं सर्वेइंग रिकॉर्डर। आप जो मेन चीज़ शुरू हो रहा है फ्रेंड्स, अब मैं आपको बता दूं कि ब्रांच आप नोट करते चलिए, ठीक है। मैं ब्रांच के बारे में बता देता हूं, उस ब्रांच को आप जो है नोट करते चलिए, नोट डाउन कर लीजिए। तो पहला ब्रांच देखिए, इसमें जो है पहला ब्रांच में यहाँ पर आ गया है। ये ब्रांच जो लिखा हुआ है वो है क्या, सीमैनशिप, ठीक है। ये जो पहला ब्रांच है वो है सीमैनशिप, ठीक है। इस ब्रांच में क्या है, पहला मान लीजिए है सर्वे रिकॉर्डर, ठीक है। इसी ब्रांच के अंदर आता है सर्वे, सर्वे रिकॉर्डर, ठीक है। इसके अंदर क्या होता है, आप सर्वे किसी भी चीज़ का सर्वे कर रहे हैं, जैसे कि लिखा है ना, upgrade professional skill in survey recorder cadre, gain knowledge of surveying operations, train junior sailor in the use of survey equipment, ठीक है। इसमें कई चीज़ें हैं, अगर आप इस कोर्स को करते हैं तो इसमें कई तरीके से आप उभर सकते हैं, एज ए एज ए मतलब ट्रेनी भी बन सकते हैं, एज ए ट्रेनर भी बन सकते हैं, ताकि जैसे आज सीख रहे हैं तो कल दूसरे को सिखा सके। सर्वेइंग मतलब किसी चीज़ का सर्वे करना, आ, कि, कि सर्वे करने का मतलब हो गया कि किसकी आ, कौन क्या चीज़ें यूज़ कर रहा है ज़्यादा, कौन कितनी चीज़ें मतलब महीने में कितनी चीज़ें खपत हो रही हैं, इस तरह के जो है ये जो सर्वेइंग का काम आप लोग को मिलता है। इसकी जो है उन्नीस हफ्ते का जो है कोर्स होता है, ठीक है फ्रेंड्स। और साल में एक बार करवाया जाता है कोर्स ये। और ये जो है सीमेन ब्रांच का जो है एक जो है ये ट्रेड है, ठीक है, सीमेन ब्रांच का एक ट्रेड है। चलिए अब दूसरा बात करते हैं, ये भी जो कोर्स है ये देखिए, अब दूसरा ब्रांच देखिए, अब एक तो सीमेन ब्रांच हो गया, दूसरा ब्रांच देख लीजिए, नोट कर लीजिएगा। <clears throat> जो दूसरा ब्रांच है वो है गनरी ब्रांच, ठीक है। गनरी ब्रांच यानी गन से ही आपको पता चल गया होगा यहाँ पर वेपन्स की बात हो रही है, ठीक है। तो जो गनरी ब्रांच होता है इसमें जो क्या होता है, देखिए अगर आप इसको कोर्स को कर लेते हैं तो आप एक as a instructor, junior sailor in the action duties, squads and rifle drills, sorry friends, जो इसमें आप एज ए इंस्ट्रक्टर बन सकते हैं, यानी इक्विपमेंट को चलाना, गन वगैरह जो है वेपन्स वगैरह को हैंडल करना, किस तरह से मेंटेन करना और मॉक ड्रिल्स वगैरह करना, ये सारी चीज़ें उसमें जुड़ी रहती हैं। यानी आप एज ए समझिए पुलिस, यानी एज ए नेवी पुलिस आप इस डिपार्टमेंट में आप रह सकते हैं, एज ए दरबान भी कह सकते हैं, जैसे सिक्योरिटी गार्ड वगैरह होते हैं ना, उसके बारे में आप जानते होंगे, एज ए सिक्योरिटी गार्ड भी आपको लगाया जा सकता है। ये है गनरी ब्रांच, ठीक है। ऑफिसर्स के ऑफिस वगैरह में या किसी ऑफिसर्स की ड्यू-, सेफ्टी ड्यूटी में या फिर कई तरीके से इसमें जो है, आ, को, कोर्सेस होती हैं, यहाँ पे trades होते हैं, ठीक है। चलिए देखिए दो ट्रेड हो गया, एक हुआ सीमेन ब्रांच हुआ और एक हुआ गनरी ब्रांच, ठीक है। आप देखिए इसी में जो है गनरी ब्रांच में दूसरा कोर्स एक आ गया, देखिए यहाँ पर रेडार कंट्रोलर, ठीक है, रेडार कंट्रोलर इसमें आ गया। इसमें क्या होता है, रेडार को कंट्रोल करना होता है, जिसमें आप डायरेक्शंस वगैरह, gun direction, gun layers and control equipment routines. देखिए अब यहाँ पर जो बात आ गई है, यहाँ पर जो बात आ गई है इसमें है रेडार, ठीक है, रेडार कंट्रोलर। ये गनरी ब्रांच में क्यों रखा गया है रेडार कंट्रोलर? देखिए रेडार कंट्रोल मतलब होता है सही तरीके से मार करना, सही तरीके से मार करना। मार करने का मतलब यानी कोई भी अगर आप वेपन यूज़ कर रहे हैं, उस वेपन की जो एक क्षमता होती है कि हाँ इस जगह तक यहाँ पर मार कर सके, यहाँ पर, यहाँ पर जाके गिरे, सही तरीके से डायरेक्शन मतलब उसको फिट करना, एक रॉकेट वगैरह छोड़ रहे हैं तो लॉन्चिंग कहाँ से हो रही है, किस एंगल पे छोड़े कि जहाँ हमको भेजना है वहाँ चली जाए, ये सब का जो ख्याल रखा जाता है, इस सब के बारे में इसमें सिखाया जाता है फ्रेंड्स, ठीक है। ये है गनरी ब्रांच का सेकंड है जो है रेडार कंट्रोलर, ठीक है। इस कोर्सेज के बारे में बात कर लेते हैं। ग्यारह सप्ताह का कोर्स होता है और साल में एक बार होता है कोर्स, ठीक है। इसमें सारी चीज़ें इसमें दे रखी है। और थर्ड जो है ये जो है आपको मैं बता दूं कि ये जो तीसरा है ये है गनरी इंस्ट्रक्टर होता है, ठीक है, गनरी इंस्ट्रक्टर होता है और वेपन्स कोर्सेस होता है, ठीक है। ये भी गनरी ब्रांच का है, गनरी इंस्ट्रक्टर। अब इंस्ट्रक्टर से मतलब आप समझ जाइए, इंस्ट्रक्टर मतलब कि जैसे आज सीख रहे हैं कल आप किसी को सिखा सकें, वही इंस्ट्रक्टर कहलाएगा, ठीक है। गनरी इंस्ट्रक्टर हो गया, आपको आप एक सलाहकार बन सकते हैं कि आप किस तरह से बताइए, आप एक शिक्षक बन सकते हैं गनरी इंस्ट्रक्टर। इंस्ट्रक्टर मतलब एक शिक्षक के तौर पर आप वहाँ पर उभर सकते हैं, ठीक है। बाकी सारी चीज़ें मैंने बता ही रखी है गनरी ब्रांच से किससे रिलेटेड है। इस कोर्सेज के बारे में बात कर लेते हैं पहले कि इस कितने सप्ताह का, चौबीस सप्ताह का कोर्स होता है, ठीक है फ्रेंड्स, और साल में एक बार कराया जाता है। चलिए अब बात कर लेते हैं यहाँ पर गनरी इंस्ट्रक्टर सेंसर कोर्सेस, ठीक है, ये भी गनरी ब्रांच का होता है, ठीक है, गज का जो है कोर्सेस होता है।
और इसमें जो सेंसर वगैरह है आ, मैं बता बात कर लेता हूँ prepare and implement watch and stations bill ठीक है watch and stations bills impart instruction of conduct small arm training and firing for squad landing party boarding party ships squads and security sentries देखिए वही मतलब एज ए सिक्योरिटी गार्ड मैं बता दे रहा हूँ एज ए सिक्योरिटी पर्पस यानी आपको रखा जाएगा और आपको एक राइफल वगैरह दे दिया जाएगा, जैसे आप सुरक्षा के तौर पे आप कहीं पार्टी वगैरह है या फिर कहीं भी मतलब लैंडिंग लैंड पे हो, चाहे पानी ऑन बोर्ड शिप पे हो, कहीं पर भी हो तो उसका सुरक्षा का इंतजाम आपके हाथों में रहेगा, ठीक है। वो गन इंस्ट्रक्टर आप इसमें कहला सकते हैं। मैंने बता ही दिया कि आप एज ए ट्रेनर मतलब रह सकते हैं, वहाँ पर बता सकते हैं किस तरह से कि कहाँ ड्यूटी किसको लगानी है, किस तरह किस तरह से मतलब आपको रहना है, क्या करना है, इस सब के बारे में जो सुरक्षा का मैनेजमेंट है वो करना रहेगा इंस्ट्रक्टर को। चलिए अब बात कर लेते हैं यहाँ पर थर्ड है लीडिंग पेट्रोलमैन शिप यानी सेलर और ब्रांचेस। इसमें एक कोर्सेज और आता है, सभी सेलर के लिए कोर्स होता है, ये लीडिंग पेट्रोलमैन कोर्सेज होता है। इसके दौरान आप to carry out regulating the provost duties on board ships to maintain security, ये भी एज ए सिक्योरिटी मतलब जो है आपको काम मतलब सीखने को मिलेगा। Carry out the provost patrol duties ashore outside ships, इसमें stabilization to carry out duties in detention quarters, ठीक है। ये जो है मतलब ये सारे कोर्सेज आपको बताए जाते हैं जिसमें आपको मतलब सिक्योरिटी कैसे अपनी सुरक्षा है, दूसरों की सुरक्षा है, और आपको कहीं हमारी ड्यूटी लगा दी जाए तो आप क्या ड्यूटी कर सकते हैं, परफॉर्मेंस वगैरह है, ये सब के बारे में इसमें जो है आपको बताया जाता है, ठीक है। और जो ये कोर्स है वो सत्ताईस हफ्ता का जो है कोर्स होता है, साल में तीन बार कराया जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अब बात कर लेते हैं दूसरे कोर्सेज की। अब देखिए यहाँ पर मैंने दो दो ब्रांच हो गया, एक हुआ सीमेन ब्रांच और तीसरा होगा गनरी ब्रांच, ठीक है। अब जो बात आ रही है वो होती है रेगुलेटिंग ब्रांच, ठीक है, रेगुलेटिंग ब्रांच। इस ब्रांच के अंदर आपको क्या सीखने को मिलता है फ्रेंड्स, ठीक है, इसके बारे में बात कर लेते हैं। लिखा upgrade professional competition of performing regulating and security duties, take general charges of regulating duties of destination quarters, supervise, uh, supervise the duties of RPOs and LPMs, keep liaison with the civil police, ठीक है। ये जो है मास्टर एट आर्म कोर्सेज, ठीक है। अब देखिए मास्टर एट आर्म कोर्सेज से मतलब समझ जाइए कि जो आर्म्स सभी जो भी वेपन्स वगैरह हैं और हथियार हैं, आयुध के जो सामान हैं, इसके मतलब मास्टर इसमें हासिल किए। जैसे होता है ना B A sorry bachelor degree होता है, उसके बाद आपका एक होता है मास्टर, यानी बैचलर करने के बाद एक मास्टर होता है। तो यानी आप उसमें क्या है महारत हासिल कर पाएँ, यानी एक ये कोर्सेज और और कोर्सेज के बाद होता है। जैसे आप पुराना कोर्सेज कर लिए हैं तो आपको मास्टर कोर्स करवाया जाता है ताकि आप एक as a as a instructor वगैरह मतलब आप उसमें पार्टिसिपेट कर सके, ठीक है। आपको बहुत सारी ड्यूटीज़ उसमें मिलेंगी ताकि आपको जो है सुरक्षा, यहाँ पर सबसे बड़ी बात है सेफ्टी यहाँ पर जो है आपको मिलेगा, सिक्योरिटी ड्यूटीज़ जो है आपको सौंपी जाएगी और हाई लेवल की जो सिक्योरिटी ड्यूटीज़ रहेगी वो आपको मिलेगी यहाँ पर।
सोलह सप्ताह का कोर्स होता है और साल में एक बार कराया जाता है फ्रेंड्स। चलिए अब बात कर लेते हैं plotter and radar instructor course, ठीक है। ये जो है plotter and radar instructor course होता है। अब इसमें आप, मैंने पिछली बार अभी बात कर चुका हूँ, इसमें आपने रेडार रेडार के बारे में बता दिया था, जो ब्रांच में है, ठीक है। उसके बाद फिर एक है रेडार और प्लॉटर, दोनों के बारे में मैंने आपको वहाँ पिछली बार बताया है। वो जैसे इसमें है गनरी में था तो क्या है, गनरी इंस्ट्रक्टर हो गया, उसी तरह से प्लॉटर प्लॉटर एंड रेडार। फिर यानी इंस्ट्रक्टर का मतलब समझ ही गए होंगे कि आप जैसे कि सीख रहे हैं आज तो कल के दूसरे को सिखा सकें, वही इंस्ट्रक्टर कोर्स है। और इसमें सारी चीज़ें यहाँ पर दे रखी है, जो भी चीज़ें उससे रिलेटेड जो पिछला बताया उसी से रिलेटेड इसमें है, ठीक है फ्रेंड्स। और ये कितने सप्ताह का होता है मैं यहाँ बात कर लेता हूँ, तेईस सप्ताह का कोर्स होता है और साल में एक बार कराया जाता है फ्रेंड्स, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं, अब इसमें एक कोर्स आता है, देखिए फिजिकल ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर, ठीक है, कोर्स सीमनशिप। देखिए अब ये सीमन जो है सीमन ब्रांच का है, ठीक है। अब सीमन ब्रांच का है, जो मैंने आपको पिछला एक ब्रांच सबसे पहला ब्रांच आपको बताया था सीमन ब्रांच, उसी ब्रांच का एक इसमें जो कोर्स है वह फिजिकल ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर। अब फिजिकल ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर होता क्या है मैं आपको बता दूं। कभी आप भर्ती देखने गए होंगे जब भारतीय नौसेना का, जब आपकी वैकेंसी हो रही होगी तो आप देखे होंगे कि जो आपका फिजिकल लेता है, यानी जो फिजिकल है वही वही वास्तव में क्या होता है, फिजिकल ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर होता है, ठीक है। तो आपको समझ ही गए होंगे इंस्ट्रक्टर का मतलब क्या होगा, जो आपको खेल का निर्देश दे, खेल के सही मतलब मायने बताए, एज इंस्ट्रक्टर जो है खेल शिक्षक के तौर पर मतलब आपको वहाँ पर वो मिलेंगे। तो ये कोर्सेस होता है, फिजिकल ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर का कोर्स होता है, ठीक है। पच्चीस सप्ताह का कोर्स होता है, साल में दो बार कराया जाता है फ्रेंड्स, ठीक है। अब बात कर लेते हैं physical training instructor course seaman branch, ठीक है, पी टी वन। ये भी वही उसी तरह का कोर्स है, लेकिन थोड़ा सा ये लेवल इसका हाई हो गया है, पी टी वन हो गया है, जिसमें आपको बाकी सारी चीज़ों से थोड़े अलग अलग है। सुपरवाइज स्पोर्ट्स प्रोग्राम है, facility and help in training players of games, ठीक है। अब इसमें हाई लेवल का आ गया जो कोर्सेस हो गए, जैसे मैं कई बार जैसे आप जैसे एक हुआ कि भर्ती लेते समय आप लोग की नॉर्मल नॉर्मल जो है वो ट्रेनर होते हैं, अब एक हाई लेवल के ट्रेनर होते हैं, यानी जिसमें बढ़िया स्पोर्ट्समैन होते हैं, उनको अच्छी तरीके से ट्रेनिंग देके एक स्पेशल गेम के ट्रेनिंग देकर उनको आगे बढ़ाया जाए। वैसे जो ट्रेनर होते हैं जो अच्छे से मतलब जानते हैं उसके बारे में, वो ट्रेनर होते हैं, तो हाई लेवल की कोर्सेज होती है इसमें, ठीक है। अट्ठारह सप्ताह का कोर्स होता है, साल में दो बार ये कराया जाता है फ्रेंड्स, ठीक है। अब बात कर लेते हैं, देखिए अब जो कि तीन ब्रांच सीखने को मिल गया, एक आ गया कम्युनिकेशन ब्रांच, ठीक है, देख लीजिए कम्युनिकेशन ब्रांच, ठीक, ये जो है कम्युनिकेशन ब्रांच हो गया। अब जो ये ब्रांच है चौथा ब्रांच है, यानी देखिए मैंने आपको चार ब्रांच बता लगातार बताया, यानी सीमेन ब्रांच हो गया, गनरी ब्रांच हो गया, रेगुलेटिंग ब्रांच हो गया और कम्युनिकेशन ब्रांच हुआ, ठीक है। अब कम्युनिकेशन से आप समझ गए होंगे कि अपनी मतलब जो विचार हैं, विचारों का आदान प्रदान वो कम्युनिकेशन कहलाता है फ्रेंड्स, ठीक है। अब देखिए कम्युनिकेशन के थ्रू आप क्या क्या सीख सकते हैं। बेसिक नॉलेज ऑफ कम्युनिकेशन, यानी जो संचार का जो है आपको नॉलेज होना चाहिए। और फिर इसके बाद communicate by light, semaphore and flag hoist. देखिए कम्युनिकेशन मतलब देखिए जैसे कि आप मतलब विचार प्रस्तुत कर सकें, यानी दूसरे को समझा सकें अपनी बातें। यहाँ पे एक लिखा है light, communication by light, semaphore and flag hoist, यानी देखिए जब ट्रेन जब चलती होगी तो देखेंगे कि आगे भी हरी झंडी दिखाया जाता है और पीछे भी हरी झंडी दिखाया जाता है और रोकने के लिए ला, लाल झंडी दिखाया जाता है। तो तो वो ट्रेन जब जब झंडी दिखाता है तो उसमें क्या होता है कि आपको ये तो नहीं ना बताता है कि झंडी दिखा रहा है तो कह रहा है रुक जाओ, चिल्ला रहा है, इस तरह से तो नहीं बोलता है, वो झंडी से ही इशारा कर देता है। इसका मतलब क्या हुआ, ये भी एक कम्युनिकेशन का क्या हुआ, साधन हुआ। तो यही है दोस्तों, मैं बताना चाह रहा था कि इसमें कई तरह से यानी लाइट के थ्रू कम्युनिकेशन दिया जाता है। लैंडिंग के समय हवाई जहाज़ आ रही है, उनके वारशिप जो होते हैं उनको सही जगह पे ला के लैंडिंग करने के लिए एक सिग्नल तौर सिग्नल के तौर पे यूज़ किया जाता है फ्रेंड्स, ठीक है। तो ये सब चीज़ों के बारे में कुछ जानकारी इसमें मिलेगी। पंद्रह सप्ताह का कोर्स होता है, साल में दो बार कराया जाता है फ्रेंड्स। चलिए अब बात कर लेते हैं इसी में सिग्नल इंस्ट्रक्टर कोर्सेज। अब इंस्ट्रक्टर देखिए, जहाँ जहाँ इंस्ट्रक्टर आगे समझ जाइए कि जो आप सीख रहे हैं फिर आप दूसरों को सिखा सके, वो एज ए इंस्ट्रक्टर आप उसमें काम कर सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। चौबीस सप्ताह का कोर्स होता है और ये जो है साल में एक बार कराया जाता है फ्रेंड्स, ठीक है। अब बात कर लेते हैं फ्रेंड्स दूसरे ट्रेड की, वायरलेस इंस्ट्रक्टर कोर्सेज, ठीक है। ये भी कम्युनिकेशन ब्रांच में आता है। अब जहाँ जहाँ इंस्ट्रक्टर आ गया समझ जाइए फ्रेंड्स, ठीक है। इंस्ट्रक्टर के इसका एक्सप्लेन नहीं करूँगा जो मैं बता चुका हूँ पहले। ये चौबीस सप्ताह का कोर्स होता है और साल में एक बार कराया जाता है फ्रेंड्स, ठीक है। अब देखिए, अब जो है अब मेन ब्रांच आ गया, यानी देखिए यहाँ पर आ गया है लॉजिस्टिक ब्रांच, ठीक है, लॉजिस्टिक ब्रांच। अब देखिए फ्रेंड्स जो है आ, ये पांचवा ट्रेड है, ये है लॉजिस्टिक ब्रांच, ठीक है। अब लॉजिस्टिक ब्रांच में जो होता है फ्रेंड्स, इसमें क्या है कि जो इसमें आपको सीखने को मिलेगा induct seller in store cadre logistic branch. अब लॉजिस्टिक से सीधे सीधे आप समझ जाइए स्टोरिंग, स्टोरिंग का काम एज ए क्लर्क, जैसे आप आर्मी वगैरह में जब देखे होंगे तो एज ए क्लर्क जब भर्ती लेता है तो वैसे ही स्टोरिंग है। लॉजिस्टिक ब्रांच में आपको नहीं किसी स्टोर वगैरह में किसी भी चीज़ की स्टोर हो उसमें आपको ड्यूटीज़ इसमें मिलेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। इक्कीस सप्ताह का कोर्स होता है और साल में दो बार कराया जाता है फ्रेंड्स। आप देखिए, अब जो आ गया देखिए anti submarine warfare instructor courses sensor weapons, ठीक है। ये सारी कोर्सेस अलग से कराई जाती हैं जिसमें आपको सबमरीन वेलफेयर इंस्ट्रक्टर के तौर पे वहाँ पर भर्ती मिलेगा, जिसमें आप वेपन्स और सेंसर्स का जो है मतलब सही तरीके से प्रयोग करना, उपयोग करना, इसके बारे में इसमें बताया जाता है फ्रेंड्स, ठीक है। ये जो कोर्सेज है तेईस सप्ताह का कोर्स होता है, साल में एक बार कराया जाता है। अब बात कर लेते हैं अंडर वाटर वेपन कोर्सेज, ठीक है। अब इसमें जो है ये है जो कोर्सेज है ये है अंडर वाटर वेपन कोर्सेज है फ्रेंड्स, ठीक है। यानी पानी के अंदर आप कौन कौन से वेपन्स को इस्तेमाल करते हैं, यूज़ करते हैं, उसको चलाना, उसको तब सही तरीके से ऑपरेट करना, इसके बारे में इसमें बताया जाता है फ्रेंड्स, ठीक है। उन्नीस सप्ताह का कोर्सेज होता है और साल में दो बार कराया जाता है फ्रेंड्स, ठीक है। अब बात कर लेते हैं friends under water controller courses, ठीक है। अंडर वाटर कंट्रोलर देखिए पानी के अंदर जो भी मशीन्स वगैरह यूज़ करती है उसको सही तरीके से उपयोग करना, चलाना, कंट्रोल करना, इसके बारे में इसमें बताया जाता है, ठीक है। जैसे इसमें कई इक्विपमेंट की बात कर ले, सोनार हो गया, देखिए सोनार हो गया, ठीक है। इसमें और भी कई रेडार वगैरह हो गए, सबको सही से इस्तेमाल करना, पानी के अंदर इसको यूज़ करना, और इसके बारे में इसमें बताया जाता है। ये अंडर वाटर कंट्रोलर कोर्सेस होते हैं, ठीक है। उन्नीस सप्ताह कोर्स होता है, साल में एक बार कराया, सॉरी दो बार कराया जाता है फ्रेंड्स।
अब बात करते हैं leading electrical mechanic aircraft courses. देखिए सबसे इम्पोर्टेंट जो है वो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, ये है क्या, एविएशन ब्रांच, ठीक है फ्रेंड्स। ये जो कोर्सेस है फ्रेंड्स, एविएशन ब्रांच जो है ये इलेक्ट्रिकल यानी इंजीनियरिंग ट्रेड से आपको संबंधित है और काफ़ी हद तक मैं आपको आखिरी में बताऊंगा कि कौन सी ट्रेड आपके लिए बहुत अच्छी होंगी, ठीक है। मैं आपको जो जो ट्रेड्स हैं मैं बताऊंगा और वो मिल जाए तो समझ जाइए कि आपके बहुत अच्छे मतलब दिन कटने वाले हैं भारतीय नौसेना में। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं एविएशन ब्रांच के बारे में। ये जो है इंजीनियरिंग कोर्स होती है, इसमें इलेक्ट्रिकल सिस्टम वगैरह, अब एविएशन से समझ जाइएगा यानी इलेक्ट्रिकल ब्रांच से। अब इलेक्ट्रिकल में कई इंजीनियरिंग होती है, इलेक्ट्रिकल होगा, मैकेनिकल, मैकेनिकल वगैरह हो गए, इलेक्ट्रिकल हो गए, इलेक्ट्रिकल जो इक्विपमेंट है उसको यूज़ करना, मैकेनिकल हो गई, मशीन्स, मशीनरी पार्टिकल्स हो गए, इन सब के बारे में आपको उसमें जानकारी लेना। सिविल इंजीनियरिंग होता है, उसमें कई तरह का जैसे मकान वगैरह हो गए या फिर डिजाइन वगैरह बनाना, ये सारे कोर्सेज हो गए। इसमें आप समझ जाइएगा मैं एविएशन ब्रांच के अलग अलग अभी दिखा, मतलब जो है ट्रेड्स है मैं दिखाता हूँ अभी। तो ये पहला ट्रेड है, ये जो है देखिए मैकेनिक एयरक्राफ्ट। मैकेनिक मतलब जैसे मैकेनिक एज ए मैकेनिक, आप जैसे गाड़ी वगैरह मोटरसाइकिल का मैकेनिक होता है ना, पार्ट्स वगैरह खोल कर बनाना, कोई खराबी हो गई तो ये मैकेनिक का काम करता है। तो ये है लीडिंग इलेक्ट्रिकल मैकेनिक हुआ, ठीक है, इलेक्ट्रिकल मैकेनिक कहलाएगा वो। ये एविएशन ब्रांच का ही ट्रेड है। फिर आप बात कर लेते हैं एविएशन ब्रांच का, देखिए लीडिंग एयरक्राफ्ट मैकेनिक कोर्सेज, ठीक है, लीडिंग एज ए मतलब समझ जाइए कि थोड़ा से लेवल हाई है, ठीक है, और इसमें ये भी एविएशन ब्रांच का कोर्सेज है। आप बात कर लेते हैं leading electrical mechanic aircraft radio courses, ठीक है। अब रेडियो कोर्सेज समझिए, रेडियो का मतलब हो गया यहाँ पर जो है वायरलेस जो आप मतलब कम्युनिकेशन जो डिवाइसेस होती हैं, वॉकी टॉकी हो गया वगैरह, ये सब चीज़ें हैं, मतलब इस्तेमाल करना एयरक्राफ्ट के अंदर जो है कम्युनिकेट कैसे कर सके हैं, उसके अंदर कम्युनिकेशन का जो ज़रिया है वो सबको मतलब जो है इस्तेमाल करना सही तरीके से, उसको खराबी ना हो, उसको जांचना, ये सब का काम होता है एविएशन ब्रांच में। अब है नेवल एयरक्राफ्ट मैकेनिक कोर्सेज, ठीक है। नेवल एयरक्राफ्ट जो नेवी का जो एयरक्राफ्ट्स वगैरह होता है उसको सही तरीके से रख रखाव, देखभाल, बनाना, मेंटेन करना, वो जो कोर्सेज होता है उनका नेवल एयरक्राफ्ट मैकेनिक कोर्सेज होता है, ये भी एविएशन ब्रांच होता है। और इलेक्ट्रिकल मैकेनिक एयरक्राफ्ट कोर्सेज होता है, ठीक है, ये भी एविएशन ब्रांच है। और ये जो है electrical mechanic aircraft radio courses होता है, एविएशन ब्रांच ही है ये। और उसके बाद अब बात कर लेते हैं बेसिक एयरक्राफ्ट हैंडलर कोर्सेज हो गए और basic crew safety equipment courses हो गए। उसके बाद फिर chief engine room artificial sorry अब ये जो है ये डबल ए का शुरू गया, ये काफ़ी लंबा वीडियो हो गया फ्रेंड्स, इसलिए आज तक ये आज जो है सिर्फ एस एस आर तक ही रखते हैं और इसका पार्ट थ्री मैं ज़रूर बनाऊंगा। पार्ट वन मैंने बना रखा था जॉब प्रोफाइल के बारे में। सो फ्रेंड्स ये रही मेरी वीडियो, नई वीडियो है, काफ़ी लंबी वीडियो है, सबसे पहली वीडियो है जो बहुत काफ़ी लंबी हो गई है और ब्रांचेस के बारे में मैं बता रखा और मैंने आपसे वादा किया था कि मैं आखिरी में अपना जो राय दूंगा कि आपको कौन सा ब्रांच चुनना चाहिए, तो मैं पहले बता दूँ। सो सबसे पहला ब्रांच मैं आपको बताऊँगा, सबसे पहला ब्रांच अगर आपको चुनना है तो वो होगा एविएशन ब्रांच, ठीक है। एविएशन ब्रांच जो है आप सबसे नंबर वन प्रेफरेंस रखेंगे, यानी एविएशन ब्रांच। दूसरा जो ब्रांच रखिएगा वो रखिएगा लॉजिस्टिक ब्रांच, अगर मिल जाए तो भी बल्ले बल्ले है।
तीसरे नंबर पे है कम्युनिकेशन ब्रांच, ठीक है। और फिर इसके बाद जो है भी ब्रांच जो है आपको, और तीसरे चौथे नंबर पे है जो है वो गनरी ब्रांच, ठीक है। ये मेरा जो चार ट्रेड्स हैं मैं आपको बता देता हूँ। मैंने पहले बताया है लॉज सॉरी एविएशन ब्रांच, दूसरा लॉजिस्टिक, तीसरा कम्युनिकेशन, चौथा है जो गनरी ब्रांच, ठीक है। फ्रेंड्स ये जो ब्रांचेस हैं ये मेरे हिसाब से जो ब्रांचेस हैं वो सही होना चाहिए। इस तरह से क्रम वाइज मैंने आपको बता दिया सीरियल नंबर से। और अगर आपको जो अगर पहला प्रेफरेंस मिले तो एविएशन ब्रांच जरूर चुनिएगा फ्रेंड्स, ठीक है। इंजीनियरिंग ब्रांच होता है, आप एज ए इंजीनियर नहीं लगेंगे, लेकिन जैसे इंजीनियर के सपोर्ट में, यानी एक आर्टिफिशियल के अंदर काम करने वाले हेल्पर, एज ए हेल्पर, ठीक है। मैकेनिक एक होता है लेकिन उसके हेल्पर बहुत होते हैं, ठीक है। तो एज ए हेल्पर, हेल्पर जो है आप उसमें लगेंगे एविएशन ब्रांच में। सो फ्रेंड्स ये रही वीडियो, काफ़ी लंबी वीडियो हो गई है। सो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, मैंने इतनी मेहनत की है फ्रेंड्स, तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, लाइक करिएगा वीडियो को, कमेंट करिएगा फ्रेंड्स, और शेयर जरूर करिएगा अपने फ्रेंड्स को, ठीक है। Thank you friends.